जैसा कि आप सब देख सकते हैं बिटकॉइन हाविंग में बचे हैं सिर्फ 9 दिन और 20 घंटे। ये डेटा मैं आपको देख के बता रहा हूँ नाइस हैश पे, और ये जो डेटा है एक आध दिन ऊपर नीचे बिल्कुल हो सकता है, बिकॉज यहाँ पे ब्लॉक रिवॉर्ड्स पे डिपेंड करता है कि हाविंग कब होगी। तो किसी वेबसाइट पे एक दिन ऊपर, किसी वेबसाइट पे एक दिन नीचे दिख रहा होगा, बट हम मान के चलते हैं टोटल 10 ही दिन बचे हैं बिटकॉइन हाविंग में। और लास्ट टाइम जब हमने बिटकॉइन हाविंग देखी थी तो एक इंटरेस्टिंग चीज़ आपको बिटकॉइन हाविंग के बारे में पहले बताता हूँ, फिर आज की वीडियो के टॉपिक्स के बारे में बताऊँगा। सो, यहाँ पे जब आप देखोगे तो ये थी डेट बिटकॉइन हाविंग की, which was eleventh May 2020। सो यहाँ पे इलेवेंथ मई 2020 को जब हाविंग हुई तो बिटकॉइन ने लो क्रिएट किया 8178 डॉलर्स का या 8157 डॉलर्स तक विक बनाई, एंड उसके बाद बिटकॉइन 8157 डॉलर्स पे आप देख सकते हो दोस्त कभी भी देखने को नहीं मिला, और अभी अब भी कभी भी देखने को नहीं मिलेगा। 87 राइट, 8100 डॉलर्स, ये तो एक ऐसा प्राइस है जो सबको ही पता है कि नहीं आएगा। सो यहाँ पे जो बिटकॉइन हाविंग आ रही है, अभी हमने पास्ट में अभी तक 3 हाविंग देखी है, चौथी अभी है, राइट। तो जितनी भी बार बिटकॉइन हाविंग हुई है, एक चीज़ ज़रूर हुई है कि जो भी हाविंग पे प्राइस हुआ वो दोबारा कभी देखने को नहीं मिला। अब लोग बोलेंगे कि इस बार की साइकिल तो चेंज हो गई है, तो ऐसा हो तो सकता है कि इस बार ना हो, ऐसा बिल्कुल हो सकता है, बट 4 में से 3 बार जब कोई चीज़ होती है तो आपको प्रोबेबिलिटी पे ही पैसा लगाना चाहिए, ना कि आप रिवर्स प्रिडिक्शन करें और उस पर पैसा लगाएं। तो कहने का मतलब ये है कि जो भी हाविंग पे प्राइस होगा वो एक काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। अब हम यहाँ आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे कि क्रैश आएगा या पंप आएगा नियर या आफ्टर हाविंग में। बिटकॉइन का चार्ट एनालिसिस करेंगे, लिक्विडेशन गेम आपसे डिस्कस करेंगे, टोटल 3 का चार्ट एनालिसिस करेंगे, देखेंगे कि ऑल्ट सीजन में हमें कब तक एक आ, मैं बोल सकता हूँ प्रोग्रेस होती दिख सकती है, कब हमें एक ऑल्ट सीजन होता दिख सकता है। ईथ के एनालिसिस करेंगे, डोज के एनालिसिस करेंगे, क्योंकि दो ही ऑल्ट कॉइन ऐसे हैं जो यहाँ पे ऑल्ट सीजन को पुश कर सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को कर देना लाइक, ताकि आपको ऐसा कंटेंट मिलता रहे। आज की वीडियो का लाइक टारगेट रखेंगे सिर्फ और सिर्फ 1000 लाइक का। TWITTER पे होना बहुत ज़रूरी है, TWITTER पे अकाउंट बनाओ अगर cryptocurrency पर रिसर्च कर रहे हो, और अगर बना रहे हो अकाउंट तो नीचे दिए गए लिंक से फॉलो भी कर सकते हो। TWITTER पे काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी यहाँ मैं डालता हूँ जो मैं यहाँ पे यूट्यूब पर नहीं डालता हूँ, और जैसे ही यहाँ मार्केट थोड़ी सी वॉलेटाइल होगी मैं आपको काफ़ी सारे चार्ट्स TWITTER पे देने वाला हूँ। TELEGRAM पे ज्वाइन करना भी ज़रूरी है, बिकॉज अब यहाँ पे जितने टाइम से हम वेट कर रहे हैं नए कॉइन्स का, वो सारे ही कॉइन्स आने वाले हैं और सबकी ही बाइंग स्ट्रैटेजी आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ। तो नीचे दिए गए लिंक से ही दोस्त ज्वाइन करना, आपको किसी भी लिंक और से ज्वाइन नहीं करना। अगर आपसे ज्वाइन नहीं हो रहा तो मत करो, कोई बात नहीं, स्कैम मत होना कहीं जाके, बहुत सारे स्कैमर बैठे हैं आपको स्कैम करने के लिए। तो अगर हम देखते हैं बिटकॉइन के चार्ट को, तो बिटकॉइन के चार्ट में एक इंटरेस्टिंग चीज़ क्या दिखती है कि यहाँ पे बिटकॉइन अभी अगर आप देखोगे फ्रॉम दिस डेट मार्च 5 मार्च से लेके अभी आज हम हैं यहाँ पे आठ अप्रैल को, पिछले एक महीने से बिटकॉइन एक चॉपी मूवमेंट में है। बट इस चॉपी मूवमेंट में भी अगर आप एक चीज़ देखोगे तो जो लोज हैं, ये जो लो था, इससे ऊपर ये लो था दोस्त, इससे ऊपर ये लो था एंड इससे ऊपर लास्ट लो था जो अभी हमने देखा। तो यहाँ पे bitcoin continuously higher lows print कर रहा है, जो कि एक अच्छा साइन है मार्केट के लिए। एंड यहाँ पे अगर आप पैटर्न देखोगे तो generally it is a bullish pattern, ठीक है। Generally this is a very bullish pattern. पर बुलिश पैटर्न कब होगा? जब इसको ब्रेक करके, यानी कि सेवेंटी फोर थाउजेंड की टॉप साइड को ब्रेक करके टेस्ट करके देन ऊपर जाता है, राइट। और कई बार मार्केट में हमने देखा है अभी थोड़े दिन पहले कि कई बार टेस्ट भी नहीं हो रहा है। सो यहाँ पे डिपेंड करेगा जब बिटकॉइन इस रेंज को तोड़ेगा। अगर ये एक बुलिश पैटर्न की तरह काम नहीं करता और हम बोलेंगे कि बियरिश पैटर्न की तरह काम करता है और इस लो से नीचे बिटकॉइन चला जाता है, तो एक ऑब्वियस टारगेट जो यहाँ पे लो है सिक्सटी थाउजेंड डॉलर्स का, वो आपको देखने को मिलेगा। ऑब्वियसली हाविंग है तो बहुत ज़्यादा मैं बोलूँगा कि यहाँ पे वॉलेटिलिटी रहने वाली है। अगर आप फ्यूचर ट्रेडिंग करते हो तो बहुत ध्यान से आपको करनी चाहिए। काफ़ी ज़्यादा लोगों ने यहाँ पे बिटकॉइन को कर दिया लॉन्ग, राइट। एंड अगर हम लिक्विडेशन डेटा देखते हैं तो यहाँ पे फेवर में जाता है शॉर्ट्स के, ठीक है। जनरली ऐसा होता है जब बहुत ज़्यादा लॉन्ग्स होती हैं तो आपको लॉन्ग्स नहीं करना चाहिए क्योंकि वहाँ पे ऑलमोस्ट मूव एंड हो चुका होता है। तो यहाँ पे अगर बिटकॉइन जो बिल्कुल हाईएस्ट लिक्विडेशन लेवल है उसको भी ले लेता है, जो हम यहाँ पे देखते हैं सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स पे, या फिर हम बोलते हैं सारी ही लिक्विडेशन ले लेता है, सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स तक की भी लिक्विडेशन ले लेता है बिटकॉइन, तो क्या बिटकॉइन बेरिश होगा? सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स कहाँ है? सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स अगर सिक्सटी फाइव थाउजेंड आता भी है दोस्त तो कोई ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि इस लो से नीचे जब तक क्लोजिंग नहीं मिल रही, which is sixty four thousand dollars, इस लेवल से नीचे क्लोजिंग नहीं मिल रही तो इसका मतलब बिटकॉइन अभी भी बुलिश है और हायर लोज बना रहा है। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है while looking at the bitcoin chart. So सीधी सीधी बात यह है, चाहे डंप आए चाहे पंप आए, this could be a life changing opportunity for you. अगर आप क्रिप्टो में डंप का इतने टाइम से वेट करते, करेक्शन का वेट करते, अगर एक करेक्शन आती है तो उसको ग्रैब करिएगा, क्योंकि जो हाविंग पे जैसा हमने पास्ट में देखा हिस्ट्री में, जो हाविंग पे प्राइस आपने देखा वो दोबारा आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। सो हाविंग अगले दस दिन में ही है, इस चीज़ को हम बहुत दिनों से डिस्कस कर रहे हैं, तो मैं आपको दोबारा एक रिमाइंडर दे रहा हूँ। अब बात करते हैं यहाँ पे हम टोटल थ्री की, जो कि यहाँ पे मार्केट कैप बताता है सारे ऑल्ट कॉइन्स की, except B T C and Ethereum, right. तो यहाँ पे अगर आप देखोगे टोटल थ्री को मैं जूम आउट करता हूँ वीकली टाइम फ्रेम पे। सो वीकली टाइम फ्रेम पे टोटल थ्री काफ़ी मेजर मेजर रेजिस्टेंस पे है, जो कि हम मानेंगे eight thirty three billion dollars को, right. So eight thirty three billion dollars के ऊपर क्लोजिंग मिली तो यहाँ पे एक full fledge alt coin season ready हो जाएगा, चालू हो जाएगा। और अगर आप यहाँ पे टोटल थ्री को भी देखते हो from this date which is fifth of March, तो फिफ्थ ऑफ मार्च से टोटल थ्री भी सेम ही प्राइस एक्शन कर रहा है एज बिटकॉइन, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो अगर बिटकॉइन ब्रेकआउट होता है, ठीक है, तो यहाँ पे ये भी रेंज में मूव हो रहा है, राइट। एंड ऊपर रेजिस्टेंस जो हमें मिल रही है seven seventy three billion dollar पे मिल रही है, इसको हम क्लोज कर देते हैं, राइट, इसके ऊपर क्लोजिंग मिल जाती है, तो ये टारगेट अचीव होगा। पर एट थर्टी थ्री बिलियन डॉलर के बाद ही रियल फंड चालू होगा, जहाँ पे आपको हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट के ब्रेकआउट्स देखने को मिलेंगे स्विंग ट्रेड में। सो यहाँ पे आपको टोटल थ्री पे ध्यान रखना चाहिए। अगर मैं देखता हूँ स्नाइपर को, सो स्नाइपर अभी क्या इंडिकेट करता है कि अभी नहीं इंडिकेट करता कि ऐसा होगा फिलहाल के लिए। अगर मैं डेली टाइम फ्रेम पे देखता हूँ तो डेली टाइम फ्रेम अभी तक बुलिश नहीं हुआ है। लास्ट टाइम हमने देखा था यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम को बुलिश होते हुए। तो अगर ऐसा सिनेरियो दोबारा प्ले आउट होता है तो यहाँ पे एक चांस है, हाई चांस है ऑल्ट सीजन लोड होने का। जब यहाँ पे ये हमारा सिनेरियो प्ले आउट हुआ था तो टोटल थ्री था was on four ninety billion dollars. Total three में यहाँ से ये था फेब में, फेब के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो टोटल थ्री में काफ़ी इंक्रीमेंट आया है, सिक्सटी वन परसेंट का इंक्रीमेंट यहाँ पे टोटल थ्री में आया। उसके बाद काफ़ी सारे ए आई ऑल्ट कॉइन्स पंप हुए, राइट, नैरेटिव्स पंप हुए, मीम्स पंप हुए, सो काउंट होता है वो टोटल थ्री में ही। तो अभी हमें ऑब्जर्व करना बहुत ज़रूरी है। बाकी मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपका पोर्टफोलियो नहीं है मार्केट में, बाई चांस अगर आप ऐसी सिचुएशन पे बैठे हो कि आपका पोर्टफोलियो लगा ही नहीं हुआ, हंड्रेड परसेंट कैश में हो, डी टी में हो, तो ऐसा नहीं करना चाहिए आपको, क्योंकि फिर आप हायर प्राइजेस पे खरीदने के लिए तैयार रहेंगे। हो सकता है काफ़ी सारे लोग ऐसा सोच रहे हो कि अभी बेच देते हैं, एक डिप आएगी और वहाँ पे ख़रीद लेंगे। <clears throat> हो सकता है कि डिप आए, राइट, क्योंकि हमने यहाँ पे बिटकॉइन को डिस्कस किया है, तो यहाँ पे इस लेवल पे या वर्स्ट के सिनेरियो में सिक्सटी थाउजेंड डॉलर्स पे एक डिप आपको देखने को मिले। चांसेस थोड़े कम हैं, पर अगर देखने को मिलती है ये डिप दोस्त, तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, इस डिप को आपको ख़रीदना है instead of waiting for much lower prices, क्योंकि यही जो हाविंग के टाइम पे डिप होगी ना, वो लास्ट लास्ट ऐसा प्राइस होगा जो आपको देखने को मिलेगा। और अब अगर आप यहाँ पे कुछ और देखना चाहो तो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे भी थी जहाँ पे कई बार मल्टीपल टाइम्स रिजेक्शन हमें देखने को मिली है, एंड अब इस ट्रेंड लाइन के ऊपर हम ब्रेकआउट कर चुके हैं। नाउ हम देख सकते हैं कि एक रीटेस्ट भी बनता दिख रहा है, ठीक है। अगर ये रीटेस्ट की तरह चला, सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर्स के नीचे नहीं गया BTC, so it is a high chance कि यहाँ से ब्रेकआउट होगा, और ब्रेकआउट का टारगेट मैं मानता हूँ एटी सिक्स थाउजेंड डॉलर्स तक हो सकता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक्टिव रहो, डरो मत। मुझे पता है काफ़ी सारी चीज़ें आपके सामने आ रही होंगी ऐसी कि बेच दो, ख़त्म हो गया, ये हो गया, बट ऐसी जब चीज़ें आती हैं तो generally it is a good time to buy and not to sell. तो जितने भी पुराने सब्सक्राइबर्स हैं, I know most of them are in profit, जो प्रॉफिट में नहीं है वो आने वाले टाइम में प्रॉफिट में हो जाएंगे अगर एक स्ट्रैटेजी के साथ चलेंगे। आप ऐसा नहीं कर पाओगे कि आप यहाँ बेच के नीचे खरीद लो अनलेस एंड अनटिल आप पूरा दिन मार्केट को दे दो। ऐसा बहुत कम लोग कर पाते हैं, I know. अगर आप टोटल थ्री के स्ट्रक्चर को देखते हो, बिटकॉइन के स्ट्रक्चर को देखते हो, both are same. So bitcoin जैसा मूव हुआ उस हिसाब से टोटल थ्री मूव होगी, एंड यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं एक ऑल्ट सीजन जल्दी। अगर आप देखेंगे इथीरियम को, तो इथीरियम के बारे में काफ़ी फट था। इथीरियम के बारे में मैंने रिसेंट वीडियो भी आपको बना के बताया था कि ऐसे टाइम पे फट जो है वो ऑब्जर्व कर लो, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे आने वाले टाइम में हाई चांसेस हैं कि हमें देखने को मिलेगा कि बिटकॉइन ईटीएफ अप्रूव हो गया। अब अगर हम देखते हैं थ्री डे टाइम फ्रेम में स्नाइपर को, अगर आप देखोगे तो मेजर जो रेजिस्टेंस मैं देखता हूँ इथीरियम के लिए, that is on last high four zero two eight, and यहाँ पे स्ट्रक्चर भी चेंज होता हुआ हमें दिख रहा है। किस तरीके से स्ट्रक्चर चेंज होता दिख रहा है आप देख सकते हो।
अभी तक इस इन पॉइंट्स के ऊपर हमें क्लोजिंग नहीं मिली थी किसी भी कैंडल की थ्री डे टाइम फ्रेम में, राइट। अब यहाँ पे क्लोजिंग मिल गई, यानी कि एक हायर हाई बन चुका है, इस हाई से हायर हाई बन चुका है ऑब्वियसली। सो अगर ये कंटिन्यू रहता है, अगर हम यहाँ पे सपोर्ट देख लेते हैं थर्टी फाइव हंड्रेड डॉलर्स का, इसके ऊपर ऊपर इथीरियम रहता है तो high chances four thousand dollars तक जाएगा। एंड उसके बाद इथीरियम के पास ना ज़्यादा मैं बोलूँगा रेजिस्टेंस है नहीं रोकने वाली इथीरियम को, तो एक न्यू ऑल टाइम हाई आपको आने वाले महीनों में बनता दिख सकता है। तो आपको यहाँ पे पॉजिटिव साइड को ज़्यादा देखना है, बिकॉज इवेंट जो है वो पॉजिटिव ही है। आज तक ऐसा नहीं हुआ कि बिटकॉइन हाविंग नेगेटिव रही हो क्रिप्टो के लिए। शॉर्ट टर्म में आपको मैं बोल सकता हूँ एक शेक ऑफ देखने को मिल सकता है, बट यहाँ पे फ़ायदा आपको तभी होगा जब आप थोड़ा सा अपसाइड की सोचोगे इंस्टेड ऑफ डाउन साइड। अब अगर आप यहाँ पे स्नाइपर को देखते हो थ्री डे टाइम फ्रेम में, तो एक चीज़ मुझे देखने को मिल रही है कि red line and green line is above the white line, but अब मैं यहाँ पे देखना ये चाहूँगा कि रेड लाइन एक बार क्रॉस कर दे ग्रीन लाइन को, लाइक दिस, राइट। इस तरीके का मूव देखने को मिला तो ये पंप कंटिन्यू हो जाएगा इथीरियम में। लास्ट टाइम जब हमें ऐसा सिचुएशन देखने को मिला था, दिस हमने यहाँ पे देखा था, दिस वॉज द टाइम. इसको हम मार्क कर लेते हैं, थोड़ा सा आगे कर लेते हैं इस लाइन को, और उसके बाद देखते हैं कि मूव कैसा आया था। तो I am just waiting and watching, क्योंकि मुझे पता है कि जब मूव आएगा तो मुझे मिल जाएगा, तो मुझे कोई हरी करने की ज़रूरत नहीं है। जब लास्ट टाइम मूव आया था it was on twenty three hundred dollars, twenty two hundred dollars. इसको हमने ट्वेंटी टू हंड्रेड डॉलर्स पे भी आपके लिए वीडियो बनाई थी, आपको बोला था कि इथीरियम खरीद लो। अगर आपको यहाँ पे भी मैंने आपको परसों परसों वीडियो बना के बताया था कि अगर आपको इथीरियम के ई टी एफ वाले न्यूज़ से फ़ायदा उठाना है तो you can go and look at layer two, तो उसको आप देख सकते हो। Ethereum is strong, not bearish I would say. यहाँ पे भी अगर आप देखते हो तो हायर लोज प्रिंट हो रहे हैं, so it is a good sign. But अभी ऑसिलेटर पे हमारे सिग्नल नहीं आया है कि अभी ब्रेकआउट हमें मिलने वाला है। बट सिग्नल जब आता है ऑसिलेटर पे तो छोटे सिग्नल को हम कैच नहीं करते, दस बीस परसेंट वाले को, कम से कम नहीं तो कम से कम पचास से साठ परसेंट का ब्रेकआउट हम सीख करते हैं। तो इथीरियम पे टोटल थ्री पे और बिटकॉइन पे आपको खास ध्यान देना है। और बात करते हैं अब चौथे अपने चार्ट की, which is Dogecoin. So Dogecoin में अगर मैं देखूँ, लास्ट टाइम मुझे जब सिग्नल मिला था डेली टाइम फ्रेम में डोज कॉइन में, सो कैसा स्ट्रक्चर था, ये था signal, right, this was the signal, या फिर हम बोल सकते हैं इसको, ये था एक्चुअल सिग्नल जहाँ पे मैंने मार्क भी कर रखा है। सो आप देखेंगे अगर डोज कॉइन में ये सिग्नल अभी प्रिंट होता हमें नहीं दिख रहा है, ऑल्दो यहाँ पे जो नीचे का मूव है अभी तो यहाँ पे देखेंगे अगर आप तो डाउन साइड पे green line and red line is below the white line, यहाँ पे आप देख सकते हो। सो इसका मतलब ये होता है generally it is bearish, but यहाँ पे वॉलेटिलिटी ने साथ नहीं दिया, यानी कि गन पाउडर ने साथ नहीं दिया। गन पाउडर साथ देता अगर इसी तरीके से जहाँ पे जहाँ जैसा पिछली बार साथ दिया था तो एक अच्छा पंप देखने को मिलता। लास्ट टाइम हमने जब स्नाइपर में एक एक्टिविटी देखी थी ऐसी जो बुलिश थी, तो उसके बाद हमें अच्छा खासा पंप, उसके बाद थोड़ी बहुत कंसोलिडेशन के बाद अच्छा खासा पंप यहाँ से यहाँ तक का देखने को मिला था, which was one fifty three percent. So इसी रेट के अराउंड हमारी यहाँ बाइंग है। तो जब तक मेरा सेटअप मेरे को बाइंग इंस्ट्रक्शन नहीं देता तब तक मैं बाई नहीं करता, this is my rule. But अगर आप डोज को देखोगे बड़े टाइम फ्रेम पे दोस्त, so you can see this is one of the last resistance Doge को जो तोड़नी है। एंड उसके बाद स्ट्रेट अवे एक राइड है हमारे पास थर्टी थ्री सेंट्स की एंड थर्टी सेवन सेंट्स की। और जब डोज पंप होता है ना तो जनरली मार्केट में काफ़ी अच्छे पंप आते हैं शिट कॉइन्स में। तो this will be a very exciting time. यहाँ पे डरने की तो ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, एक गलती बिल्कुल मत करना, काफ़ी सारे लोग कर रहे हैं।
ओवरली एक्सपोज्ड है लीवरेज में। लीवरेज ट्रेडिंग करो, बहुत अच्छी बात है, आप कर रहे हो, आपको पैसा बन रहा है रोज़ के हिसाब से, that is good, but leverage trading ऐसी करो जिसमें आपका रिस्क मैनेज रहे। अगले दस दिन में अगर आपने पोर्टफोलियो का छोटा सा भी पार्ट खो दिया तो उस पार्ट को आप काफ़ी बड़ा बना सकते हो आने वाले दिनों में, राइट। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना। आज मैंने किसी कॉइन का आपको ब्रेकआउट नहीं दिया, किसी कॉइन की वीडियो नहीं बनाई, बट आपको ये बता दिया है मैंने। This video is all about that the next ten days are very important and यहाँ पे आपको हाविंग पे जो प्राइस देखने को मिलेगा, जितना मैंने एनालिसिस करा है, जैसा हिस्ट्री देखा है, उस हिसाब से यहाँ पे वो प्राइस दोबारा नहीं आएगा। So if you get a dump, buy the dump with some money. ऐसा मत करो कि आप चालीस पचास परसेंट का वेट करो, किसी ने बोल दिया तीस हज़ार डॉलर पे ही खरीदेंगे बिटकॉइन, नहीं खरीद पाओगे, आएगा ही नहीं ज़िंदगी में कभी भी, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें मत करो। जो आप डंप का वेट कर रहे थे वो ऑलरेडी चल रहा था इतने दिन से, तो खरीदने की कोशिश करो। मैंने पास्ट में आपको कई वीडियोस बना के बताया, अगर आप चैनल पर नए हो तो पुरानी वीडियोस देखोगे तो आपको समझ आ जाएगा। हमारा डायरेक्शन एक ही साइड पे है। वी डोंट डू दिस कि अगर बिटकॉइन गिरने लग गया तो हम बेयरिश एनालिसिस दे गए और बिटकॉइन पंप होने लग गया तो बुलिश एनालिसिस देने लग गए। इस तरीके से तो आपका नुकसान हो जाएगा। मेरे को व्यूज़ थोड़े ज़्यादा मिल सकते हैं, but I stay intact on my research. So research समझ आई हो, आपको समझ आया हो कि किस तरीके से आपको प्लान करना चाहिए, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, वीडियो पे करना कमेंट, बताना अपना एक्सपीरियंस, और मिलेंगे दोबारा नई वीडियो, नए कंटेंट और नई नई अपॉर्चुनिटीज़ के साथ। I know मार्केट थोड़ी स्लो चल रही है, चौपी चल रही है, मज़ा नहीं आ रहा, कम व्यूज़ आ रहे हैं, लोग देख नहीं रहे हैं, पर आप लोग जो इस टाइम पे वीडियो को देख रहे हो ना, सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको ही होने वाला है, क्योंकि जब जो, जो लोग लो हाइप में, लो वॉलेटिलिटी में मार्केट को देखते हैं, उनकी एंट्रीज हमेशा बेटर होती हैं। पंप में तो दुनिया घुसने वाली है, तो आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपको फ़ायदा होने वाला है। बस यहाँ पे ये बेवकूफ़ी मत करना कि नीचे बे, यहाँ बेच के नीचे खरीदने की कोशिश मत करना है। लीवरेज अगर कर रहे हो करो, ओवर एक्सपोज मत होना। कहीं ऐसा ना हो कि पोर्टफोलियो का एक बिग चंक आप हाविंग से पहले ही खो दो, क्योंकि यहाँ पे चांसेस बिल्कुल हैं बहुत ज़्यादा मैनिपुलेशन होने के, राइट, क्योंकि इवेंट ऐसा है। एंड यहाँ पे अगर मैं आपको बता देता हूँ, अगर बीटीसी इस बार हाविंग पे सिक्सटी थाउजेंड से ऊपर रहा तो मैं मानता हूँ कि थ्री एक्स का रिटर्न आएगा ही आएगा, and that will put bitcoin around one point eighty के, मतलब हम बोल सकते हैं वन एटी के अराउंड बिटकॉइन का प्राइस आ जाएगा। एंड ऑल्ट सीजन यहाँ पे हाई चांसेस है लोड होने के, तो ऐसा मत करो कि आप अपनी होल्डिंग्स बेच रहे हो, क्योंकि बेचनी आपको पहले चाहिए थी, अब तो नीचे आ चुका है, अब यहाँ पे बेच के कुछ नहीं होगा। Next ten days are very important, market में बने रहो। आपको मुझे पता है बोरिंग लग रहा है, ऐसा लग रहा है कुछ भी नहीं होगा, पर यहाँ पे चांसेस ज़्यादा ये हैं कि यहाँ पे एक बड़ा मूव लोड हो सकता है। तो मिलेंगे दोबारा, ध्यान रखिएगा, टेक केयर।